श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में दस्वे भाव में रहेंगे जी हां दस्वे में मान प्रतिष्ठा मिलेगी आपको इस समय में धन कमाने के नए रास्ते नए जरिये मिल सकते हैं जो लोग बिजनिस करते हैं उनके लिए ये समय काफी बढ़िया रहेगा आप इस समय में खुल कर निवेश कर सकते हैं निवेश के लिए पैसों के लेंदेन करने के लिए ये समय काफी अनुकुल है, ये दिन पूरी तरह से आप ही के फेवर में रहेगा, दिन का पूरा लाब उठाए और अपने जीवन के हर पल का आनन ले, इस समय में आपके सहयोगी आपकी मदद करेंगे, आपका मन अपने काम में लगेगा, अच्छे कामों की वज़े से आपको अवश्य मिलेगा, जो लोग नोकरी ढून रहे हैं, उनके लिए समय शुब है, प्रयास करें आपको अच्छी जावप मिल सकती है, कारेक शेत्र में चंदरमा के होने का मतलब ही यही है, कि कोई भी खाली नहीं रहेगा, सब को काम मिलेगा, कर्मों का फल इस समय में मिलता ही है, दस्वे भाव में चंदरमा 34 स्थान पर द्रिष्टी डाल रहे है, इस वज़े से आपको सुखों की प्राप्ती भी होगी, इस समय में आप भूमी या वहन ले सकते है, आपके घर में साथ सजावट का या जरूरत का नया सामान भी इस समय में आ सकता है, जो सामान काफी दिनों से लेने की आप सोच रहे थे, वो आप इस दिन ले पाऊगे, इस समय में आपको आपकी माता का सुख भी मिलेगा, इस समय में आपके ससुराल पक से भी आपको धन्नाब होने की संभान रहेगी, जो लोग राजनीती में हैं, उन लोगों को इस समय में खास तोर पर फायता होने वाला है राजनिति के छेतर में आपको नाम वपतिष्ठा मिलेगी धन की प्रापति भी होगी और राजनिति के छेतर में आप सफल होंगे अगर स्टुडंस की बात करें तो स्टुडंस के लिए भी यह समय बहतरीन रहेगा पढ़ाई में पूरी तरहonge मन लगेग अपने future के बारे में फैसला लेने के लिए अपने future की planning करने के लिए ये समय सही है इस समय में आपकी वानी में मिठास रहेगी लोग आपसे प्रभावित होगे इस समय में आप प्रसन न रहोगे खुश रहोगे positive सोच से आगे बढ़ोगे इस समय में आपको पारिवारिक सुक्की प्राप्ती होगी परिवार के साथ खुश्या मनाने के लिए ये समय अच्छा रहेगा अगर स्वास्त की बात करें सेहत की बात करें तो स्वास्त से जुड़ी चोटी मोटी परिशानिया इस समय में आने की संभाव न रहेगी लेकिन चिंता करने जैसी कोई बात नहीं रहेगी अपनी सेहत को ठीक रखने के लिए योगा का सहरा लेना हमेशा ठीक रहता है लेकिन उसमें अपने सांस लेने और छोडने का वक्त उस पोज के मताबिक सही होना चाहिए जी हाँ अपनी सास लेना या छोड़ना काफी मायने रखता है ये दिन आपके लिए आर्थिक सिदी के हिसाब से भी काफी बढ़िया रहेगा विदिश से धनकामाने के मोके भी इस समय में आपको मिलेंगे कुल मिलाकर ये दिन बहुत अच्छा जाएगा बहुत अच्छा राशी पर आधारित है कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दो अशकार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दर असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी ब अगर वो चीज़ें देखने में अच्छी लग रही तो फिर निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभाता इस तो आधे और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हां जो चीजे हमें लग जैसे घर के च्छट को पूरी तरे से साफ रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के ऊपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं ह इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है। है तरक्य ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है। तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद। झाल करें जरूर करें ड्रूर करें तरह करें जरूर आपके बदलावद।